How to fix Facebook an unexpected error occurred problem in about problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube चैनल पर। तो दोस्तों, जैसे ही मैंने अपने दोस्त का जो यहाँ पर अबाउट है उसको ओपन किया था Facebook में, ठीक है, उनका कुछ यहाँ पर डिटेल्स देखने के लिए। लेकिन दोस्तों यहाँ पर क्या हुआ, जब मैंने इस अबाउट को ओपन किया तो दोस्तों मुझे ये एरर शो किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों मुझे ये बताया जा रहा है कि An Unexpected error occurred. तो मैं आपको यहाँ पर बैक करके बताना चाहूँगा। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर ये है अबाउट, ठीक है। तो ये हो गया दोस्तों अबाउट। तो इसमें दोस्तों क्लिक करते ही आप देख लीजिएगा, तो ये जो प्रॉब्लम है यहाँ पर जा ही नहीं रहा है, ठीक है। तो आखिर ऐसा क्यों हो रहा है, तो इसके बारे में हम कुछ जान लेते हैं, उसके बाद सॉल्यूशन को भी हम करेंगे। तो फिर दोस्तों जाके प्रॉब्लम का यहाँ पर पूरा सॉल्यूशन हो जाएगा, ठीक है। उसके लिए दोस्तों वीडियो को अंत तक देखें, सॉल्यूशन को फॉलो कीजिए, आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली फिक्स होगा। और दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही साथ दोस्तों बेल आइकॉन को भी क्लिक जरूर कर दीजिएगा। यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो उसके लिए हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन पर जो है लिंक दे रखा है, और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो यहाँ पर शुरू करते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों हमें क्या करना है, यदि इस तरह का कोई भी एरर प्रॉब्लम आ जाते हैं, नेटवर्क को चेक करना है, ठीक है। नेटवर्क पे यदि कोई भी प्रॉब्लम है, नेटवर्क को स्विच करके देखिए। उसके लिए आपको जाना है सेटिंग के अंदर पे। तो सेटिंग पर जाके दोस्तों आपको कुछ इस तरह का ऑप्शन मिल जाएगा। तो SIM card and mobile networks पर जाइए और अपना जो सिम है उसको ओपन करें। उसमें जाके अपना प्रीफर्ड नेटवर्क टाइप, ठीक है, उसको सेलेक्ट करें और स्विच कीजिए अपना नेटवर्क। तो नेटवर्क वगैरह स्विच करने के बाद दोस्तों नेटवर्क रिफ्रेश हो जाएगा। तो जब नेटवर्क रिफ्रेश होगा तो एक बार कनेक्शन एंड शेयरिंग पर जाके नेटवर्क सेटिंग को भी रीसेट कर लीजिए। नीचे आपको मिल जाएगा reset WiFi mobile networks and Bluetooth, तो उसमें जाके आपको रीसेट सेटिंग कर देना है, ठीक है। आप चाहे तो अपने सिम को भी यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो रीसेट नेटवर्क सेटिंग कीजिए। यदि आपको यह सेटिंग ढूंढने में दिक्कत हो रहा है तो यहाँ जाए सर्च सेटिंग पर और टाइप करें नेटवर्क सेटिंग रीसेट, आपको मिल जाएगा। या तो फिर रीसेट नेटवर्क सेटिंग आप सर्च कीजिए, ठीक है। तो जब आप ये प्रोसेस को कर लोगे तो आपका नेटवर्क यहाँ पर इम्प्रूव हो जाएगा। और उसके बाद दोस्तों जाइए अपने प्ले स्टोर में, ठीक है। प्ले स्टोर पर जाके दोस्तों आपको ये चेक करना है कि Facebook आपका जो है अपडेट है या नहीं है। यदि अपडेट नहीं हुआ है अभी तक, जाके अपडेट करें। तो मैं भी दोस्तों यहाँ पर अपडेट बटन दबा चुका हूँ, तो अपडेट कर रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों फिलहाल ही में मैंने अपडेट कर रखा था, तो अपडेट और आ गया है यहाँ पर, ठीक है। कुछ ही दिन पहले मैंने अपडेट किया था, तो अभी दोस्तों दोबारा से अपडेट आ चुका है, तो अपडेट कर लीजिए, ठीक है। तो अपडेट करने के बाद दोस्तों आपको बैक करना है। बैक करने के बाद आपको जाना है सेटिंग पर। सेटिंग पर जाके दोस्तों Facebook को पूरा एक बार जो है रिस्टार्ट करना होगा, ठीक है। उसके लिए आपको ऐप्स पर जाना है और यहाँ आपको जाना है मैनेज ऐप पर। मैनेज ऐप, इंस्टॉल ऐप या तो फिर ऐप मैनेजर करके ऑप्शन जो है मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर सर्च करना है आपका Facebook. Facebook पर जाके दोस्तों आपको क्या करना है, आपको फोर्स स्टॉप कर देना है, सारे सारे इसका जो डेटा है उसको क्लियर अप कर देना है, ठीक है। तो क्लियर डेटा वगैरह करने के बाद आप यहाँ पर बैक कीजिए। बैक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ नीचे जो है रिस्ट्रिक्ट डेटा यूजेस का ऑप्शन मिल जाएगा। तो उसमें जाके दोस्तों आप ये सब डाटा यूजेस को चेक कर लीजिए। यदि आपका रिस्ट्रिक्ट डेटा यूजेस जो है यहाँ पर बंद पड़ा हुआ है तो ऑन कर लीजिए, यदि ऑन है तो एक बार ऑफ करके ओके कीजिए। उसके बाद दोबारा से जाके आप इसको इनेबल करें और ओके कीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट करना है, ठीक है। मोबाइल रिस्टार्ट करना है तो दोस्तों मुझे लगता है मेरा Facebook अपडेट हो चुका है अभी तक, तो यहाँ पर थोड़ा सा बाकी है। तो आप मोबाइल को रिस्टार्ट कीजिए। मोबाइल रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों आपका जो प्रॉब्लम है यहाँ पर सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप जाइए दोबारा से Facebook के अंदर पे और दोस्तों चेक कीजिए, आपका प्रॉब्लम लगभग फिक्स हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा वेट करते हैं और अपडेट होने देते हैं मेरे Facebook को, ठीक है। क्योंकि दोस्तों अपडेट होना बहुत ही मैंने, यदि अपडेट नहीं होगा तो ये प्रॉब्लम कभी नहीं जाएगा, ठीक है। तो आप देख सकते हैं fifty eight second, fifty eight percent यहाँ पर हो चुका है। उसके बाद 62, तो मैं इसको थोड़ा सा पॉज कर देता हूँ। तो यहाँ पर पॉज, तो दोस्तों यहाँ पर लगभग अपडेट हो चुका है। अभी दोस्तों आइए हम Facebook को ओपन करते हैं, ठीक है। तो इसको ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप जो है सिंपली देख लीजिएगा Problem Solved हुआ या नहीं हुआ है। तो अभी दोस्तों हमें जाना होगा यहाँ सेटिंग सर्च के ऑप्शन पे, और उसके बाद दोस्तों मैंने जो यहाँ पर फ्रेंड का अबाउट को ओपन किया था तो मैं उसमें ही जाने वाला हूँ, ठीक है। मैं दूसरा फ्रेंड का अबाउट में नहीं जाऊँगा, तो मैं उसी के अबाउट में जाऊँगा। तो आप चाहे तो रिवर्स करके देख सकते हैं वीडियो को, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर अबाउट जो है बिल्कुल ओपन हो चुका है और कोई भी अनएक्सपेक्टेड एरर नहीं आ रहा है, प्रॉब्लम यहाँ पर सॉल्व हो चुका है, ठीक है। तो बस दोस्तों यह है इसका सॉल्यूशन। इसके मध्य, इसके जो तरीका है उसको फॉलो करके आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो बस दोस्तों इतना ही है इसका सॉल्यूशन। इसके बाद आपको कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम, कोई भी इश्यू नहीं होगा। तो आज के इस वीडियो पर बस इतना ही। Thanks for watching.